हाई गाईज वेकम तो में चैनल इजी नेटिंग लाज़े इस तदेके फेंट्स आज में लेकर रहे हूं आपके लिए यह बेबी मिटेंस चोटे बच्चे के मिटेंस हैं यह देड़ साल तक के बच्चे को बहुत आराम से आएंगे की तो आगे मैंने इस में स्टेब बाया है कि आप इसमें 0-6 मन्त के किस तरह से और कितने मेजर मेंट से बना सकते हैं और क्या किते हैं इसमें 6-12 मन्त के आप कितने फंदों से बना सकते हैं और मैंने 12-18 मन्तों मैंने आपको यह बताई ही है तो वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किये हुए तो आपको अच्छे से समझ में आएगा बीच बीच में मैंने इसमें कुछ टेप्स और ट किस तरह से बनाए जाते हैं अब तक नहीं देखिए वीडियो तो मेरे चैनल पर जाके देखिएगा और अगर आपने नहीं देखिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी और आप उसे चेक जरूर कीचिएगा और चलिए देख लेते हैं कि इसको किस लाइस सीधी-सीधी बुली है यह देखिए यहाँ पर चौतिस फंदे डालके एक सीधी-सीधी बुली है अम यहाँ पर देखिए रॉंग साइड आ गई हूं तो यहांसे मैं पहल एक फंदा सीधा और एक फंदा उलटा बुनूंगी ठीक है बॉर्डर बनाउंगी एक आधा मेर ने यहां पर यह सीधा और ढागा आगे किया एकसा मेर यहां पर यह उल्टा बना फिर धागा पीछे यहां पर यह पुरट सीधर का मेर बोर्डर बना लूंगी कंटी न arrestoy को एकसा उल्टा और एकसा बना सीधा करके देखिए मैं लास्ट में आ गई हूँ सीधा फंदा धागा आगे फंदा उल्टा धागा पीछे ये फंदा मैं लास्ट में लिलूँगी सीधा ये देखिए मेरी एक रो कम्प्लीट हो गई है उल्टे सीधे से उल्टे सीधे फंदेखी अब हम वैसे तो एक रो मेने सीधी निका ली थी, दूसरी मेने बौडर वाली निका लिए, एक फन्दा ulठा, एक फन्दा सीधी, तो अब हम थर्ड रोपर हैं, ठीक है, अब थर्ड रोपर हमें क्या करना है, उनके लिए मैं बता देती हूँ, जो फन्दा हमें जैसा दिख हमें वैसा ही बनना, यह देखिए हमें ये पहला फंदा उल्टा दिख रहा है, तो पहला फंदा तो हम skip कर लेंगे हमेशा, और देखे दूसरा फंदा हमें सीदा दिख रहा है, तो हम ढागा पीछे ले जाके तो इसे हम सीधा बनेंगे ये देखिए धागा आगे लाएंगे ये देखिए हमें फंदा उल्टा दिख रहा है हमें इसे उल्टा बनेंगे ये देखिए धागा पीछे जाएगा ये फंदा देखिए हमें सीधा दिख रहा है इसे हम सीधा बनेंगे इसी तरह से अब हम दोनों त करना है वो मैं आपको दिखाऊंगी यह देखिए यहां पर इस तरह से वन इंटू बन का बॉर्डर हम बनाते जाएंगे और अगर आपको फिर भी इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है इस बॉर्डर बनाना नहीं आता है तो आप मेरे चैनल पर देखिए पुराने वीडियो ल्टा कूँकि अब क्योंकि अगर हम पूरा वीडियो सो बनाते हैं हर सलाई एक सलाई दिखाएंगे तो गाहिस वीडियो बहुत लंबा वहो सब्के जाता है और फिर लंबे वीडियो को शॉर्ट करने के लिए हमंने थे चौँर्ट में ही बता आना पड़ता है यह देखे अब देखिए अब देखिए फंदा उल्टा दिख रहा है जैसे हमें इसको हम उल्टा बुनेंगे अपनी तरफ को धागा करके अगर आप बिगनर से मेरे चैनल पर तो आपके लिए मैं बता देती हूँ यह बाकी तो मेरे विवर्स काफी एंटेलिजेंट हैं सब जानते हैं बाकी इसको बतना बनाने का तरीका मैं आपको बना बता दूंगी पूरा यह देखिए कि अब मैं थोड़ा सा और बताऊंगी नेक्स्ट रो और फिर मैं इसमें 14 रो कंप्लीक कर लूँँगी देखिए सीधा धागा आगे अल्टा धागा पीछे फिर से सीधा यह देखिए अब हम यह देखिए अब हम फिर से बैक जाएंगे अब देखिए इसमें फिर से हमें वही करना है जो फंदा हमें जैसा दिख रहा है वैसे ही करना है देखो पहला फंदा हमें उल्टा दिख रहा है तो पहला फंदा तो हमेशा हम स्किप करते हैं ये देखिए अब दूसरा फंदा हमें सीधा दोनों तरफ से एक उल्टा एक सीधा ही बुनेंगे यह देखिए इस तरह से तो पहले में 14 रोस कंप्लीट कर लेती हूं उसके बाद बताती हूं आपको क्या आगे क्या करना है यहां पर मैंने यह बॉर्डर बना के रख लिया है और बिगनर्स के लिए मैंने बॉर्डर बना चेशे साथ आठ नो दस ग्यारे बारा तेरा और यह 14 चौदा सला ही हमने बुनी सीधी तरफ हम आ गए ठीक है अब हमको क्या करना है यह बॉर्डर बना लीजेगा आपको क्या करना यह देखिए तो अब हमें यह वाला पार्ट बनाना है मिटेंस वार यह देखिए यहां से यहां तक तो यह यहां पर देखिए फंदे बढ़ रहे हैं तो अब हमें यहां पर फंदे बढ़ाने अब वो किस तरह से बढ़ाने यह देख लीजे पहले हम ये देखे पहला फंदा उतारेंगे एक दो तीन और ये चार अब हम सीधा सीधा बुनेंगे बॉर्डर नहीं बुनेंगे ठीक है तो चार फंदे मैंने बुने अब यहां पर एक का दो करूंगी देखिए इस तरह से फंदे बढ़ाए जाते हैं अगर आपको फंदे बढ़ाना नहीं आते हैं वो भी मैंने मेरी चैनल पर बताया हुआ है देख लीजे इस तरह से हम डालेंगे यह निकाला अब हम इसको छोड़ेंगे नहीं बैक साइट से जाके यह जो बैक वाला लूप है यह इसी मैंसे एक और निकाल लेंगे यह देखिए तो यहां दो फ एक से यह दो एक दो दो तीन चार अब देखिए एक तो यह तरीका था अब हम चाहें तो ऐसे भी फंदा बढ़ा सकते हैं यह यह देखिए यह हमने फंदा बढ़ा लिया लेकिन हम उसी तरह से बढ़ाएंगे यह देखिए और इस तरह से भी हम बढ़ा सकते हैं इस तरह से तो अब हम यह 4 पंदे बुनने के बाद फिर हमने फंदे बढ़ा लिया, ठीक है, एक line में हम एक इतरे से फंदे बढ़ाएंगे, फिर से 4 पंदे बुनेंगे, 1, 2, 3, 4, फिर से हम फंदे बढ़ाएंगे, ये देखिए, 1, 2, 3, और ये 4 फिर से हम फंदा बढ़ाएंगे वन टू थ्री फोर इसी तरह से हम ये पूरी रो कम्प्लीट करेंगे ये देखिए वन टू थ्री और ये हमारे पास फोर ठीक है अब बैक साइड आ जाएंगे जो कि हमारी रॉंग साइड है ये देखिए अब रॉंग साइड से हम पूरी रो उल्टी उल्टी ही निकालेंगे एक पंदा पतारेंगे इस तरह से उल्टी रो धागा आपने तरफ करके इस तरह से निकालते हैं बिल्कुल विग्नर से आप तो मेरे लास्ट वीडियो में देखिएगा मैंने इनके सब के सेपरेट वीडियो किये उल्टा सीधा कैसे बुनते हैं वन इंटू का बॉर्डर टू इंटू का बॉर्डर इस तरह से पूरी रो हम निकाल लेंगे उल्टी साइड से देखिए लास्ट में आ गए हम यह पूरी रो को हमने उल्टा बुनके कम्प्लीट कर लिया अब हम देखिए फिर से फ्रेंट साइड पर आ गए है यह देखिए सीडी साइड आ गए यहां किनारी से आप पैचान लिया कीजिए यहां खुबसूरत से किनारी बनके आती है वह हमारी फ्रेंट साइड होती है और देखिए यहां इस तरह से यह रोंग साइड होती है हमारी तो अब हम क्या करेंगे अब देखिएगा पहला फंदा हम हमीशा की तरह skip करेंगे लेकिन count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 ये देखिए अब हमने 5 फंदे बुने उसके बाद हम फंदा बढ़ाएंगे पहले हमने 4 फंदे बुनने के बाद 5 फंदा बढ़ाया था अब हम 5 फंदे बुनने के बाद 6 फंदा बढ़ाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 फिर से हम ये फंदा बढ़ाएंगे ये देखिए 1, 2, 3, 4, 5 फंदा बढ़ाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 फंदा बढ़ाएंगे अब हमारे पास ये लास्ट में 4 फंदे बचे ये देखिए इस रो को भी हमने सीधी साइट से कंप्लीट कर लिया अब हम रोंग साइट आएंगे ये देखिए उल्टी तरफ पूरी रो को हम पहले की तरह जैसे हमने पहले बुना था पहला फंदा स्किप करके उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे ये देखिए इस तरह से पूरी रो को कंप्लीट कर लेते हैं इदेखिए इस तरह से रॉंग साइट हमने कंप्लीट कर ली बुनते हुए अब हम फ्रंट साइट पर आगए अब देखिए आपने काक करना क्या है अब तक हम फंदे बढ़ा रहे थे में इसमपल साधा बुनता है पहला फंदा मुल शीथा सीधा सीधा बुन नहीं नहीं रोण साइट में इल्टा बुननता ये देखिए इसी कहीं भी नहीं बढ़ाना है कहीं भी नहीं घटाना देखें लास्ट में आ गए त्रफ से भूण लेहां हम कि दीखें सीधी तरफ से गुनते और सीधा घूनते हुए हमने कम्पीट कर ली अब देखें हम फ्लौन साइड करते हैं पहला पंदा करके उल्टा बुनेंगे यह देखिए उल्टा बुनते हुए हम इसे कंटिन्यू करेंगे र hm यह देखिए इसी तरह मैं इसरो को कंप्लीट कर लेते हैं इसके बाद भी हम आपको बता май अबकाति घृश सीधी यह दो व॑र्त यह दो सीथा एक तरफ से एक तरफ स उल्टा यह से अल्टा जिसी तरह मैं टोटल 18 स लाइया म Attend enjoyed , Ols 16 और विनों गीए एक तरफ से सीधा एक तरफ से उल्टा दौन तरफ से काउंट करते वए जैसे सीधा मैंने बुना तो फर्स्ट रोग गई अब में उल्टा मुन रही हूए तो यह सीधा बुनूं घः थर्ड रो फिर सीधा बुनूं okay तो फीर्थ रह ivory इसी तरह से मैं 18 रोज कंप्लीट करूँगी यानि कि 2 निकालनी तो 16 और कंप्लीट करूँगी इसके बाद दिखाऊंगी कि आगे क्या करना है फंदा नहीं घटाना है कहीं भी और नहीं बढ़ाना है जितने फंदे हमारे पास उतने ही बुनने हैं फंदे मैं काउंट करके बता देती हूं कितने हमारे पास 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 26, 28, 20, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 40 46 स्टेचेज़ हैं इतने के इतने ही रखना है हमें ठीक है तो चलिए फिर मैं इसे कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद दिखाते हूं आपको क्या करना है यह देखें, यहां पर मैंने 18 लाइन्स कम्प्लीट कर लिए हैं, अब आपको एक चीज और मैं बता देती हूं, इसके लिए यह तो मैं बना रही हूं देड़ साल तक के बच्चे के लिए, देड़ साल के बच्चे को यह बहुत आराम से आएगा, और अगर आपको इससे 0-6 मंद के लिए ध्यान रखेगा, उसके बाद यहां पर आपको ने बढ़ाना सेम उसी तरह से है, जिस तरह से मैंने इसमें बढ़ाया है, चार के बाद फिर पांच के बाद, यह जो मैंने यहां पर 18 सलाईया बुनी है, 18 की जगे आपने 6 महीने तक के बच्चे के लिए 8 स 10, इसके बाद एक साल तक के बच्चे के लिए क्या करना है, आपको 32 फंदी बॉर्डर पर लेनी है, सेम इसी तरह बढ़ाना है, प्लस जो आप यहां, मैंने यहां पर 18 सलाईया ली है, सीधे उल्टे की, आपने यहां पर करीबन 12 सलाईया ले लेनी है, ठीक है, 12 से 14, 12 से 14, तो नहीं, लेकिन 14 या 12, आप अपने बच्चे के हाथ के कोडिंग देख लेंगे, हेल्थ के कोडिंग, तो उसके बाद हमने, मैंने 18 बुनी है, इसके बाद आपने क्या करना है, वो देख लेना है, ठीक है, सेम वही प्रोसीजर रहेगा, अगर आप छोटे बच्चे का भी बड़ा बना रहे हैं, और इससे जैसे 0 to 6 या 6 to 12, ठीक है, इससे बड़े के लिए तो आप गलफ्स बना सकते हैं, मेरे चैनल पर मैंने गलफ्स बताए हुए हैं, और अगर फिर भी इससे थोड़े से बड़े का बना रहे हैं, आप 2 यर्स तक के, क्योंकि 2 यर्स से आप लिए पारा की जगह हमने 22 लाइन बूल लेनी है, 22 लाइन लेने के बाद फिर आगे जो मैं बता रहे हैं, वही आपको सेम करना है, अब देखिए हमने यह आप क्या करना है, पहला फंदग दो हमें स्किप करना है, यह देखिए, उसके बाद इसको मैं काउंट करना है, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बुने, अब हमने यहां दो का एक कर लेना है, वहाँ हमने चार फंदे बाद पाचवे फंदे पर बढ़ाया था, अब यहां हम घटाएंगे चार फंदे बाद, फिर से चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, और यह चार, अब यह दो क का एक कर लेना है हमें यह देखिए इस तरह से फिर से चार एक दो तीन चार दो का एक एक दो तीन चार दो का एक पूरी रो इसी तरह से हमें लेनी है चार एक भाउट डिर आ डिर से तरह एक अन Âन का दो कुछ तरह 3, 4, 1, 2, 3, 4, यह देगे लास्ट में हमारे पस 4 बचते हैं, अब हम रॉंग साइड आ जाएंगे, रॉंग साइड से हमें पूरी रो उल्टी ही बुननी है, फंदे ना तु घटाने हैं और ना ही बढ़ाने हैं, पहला फंदा स्किप करेंगे, पूरी रो उल्टी ही बनेंगे इसी तरह से, तो मैं इसे कम्प्लीट कर लेती हूँ, यह देगे, रॉंग साइड मैंने आप है, पूरी रोल्टी बुन ली, इसके बाद मैं अब फ्रेंट साइड से फिर से आगए, स्वीदी साइड, पहला स्किप करूँगी, एक, दो, यह तीन, देगे, पहले हमने चार बने थे, अब हम तीन बनेंगे, अब हम डिक्रीज कर रहे हैं, तो हम डिक्रीज करते जाएगे, यह हमने बढ़ाए थे, तो हमने इसमें इंक्रीज किया था, अब हम डिक्रीज करेंगे, तीन फंदेल बने, फिर दो का एक करेंगे, इस तरह से, एक, दो, तीन, फिर से, दो एक, एक, दो, तीन, दो का एक, एक, दो, तीन, इसी तरह से मैं पूरी रो को कम्प्रीट कर डूँगी और उसके बाद फिर मैं एक रो उल्टी बना लूँगी, पीछे की रो उल्टी ही बनेगी देखिए मैं फ्रंट साइड आ गई हूँ, रॉंग साइड से मैंने बुल ली, अब हमें देखी क्या करना है, नेक्स्ट, पहला स्किप हमेशा की तरह है, दो फंदे, एक, दो, अब दो का एक, पहले मैं ने चार बुन के, दो का एक किया, फिर तीन बुन किया, अब दो बुन एक दो एक दो एक दो एक दो एक, दो, और लास्ट में ये, दो का एक, ये देखिए, रोंग साइट से, पूरी रोह हम, उल्टी बुनेंगे, हमेशा की तरह है, स्किप करके, इसे बुन लेती हूँ मैं, देखिए, फ्रंट साइड आ गए, अब हमें क्या करना है, स्किप करना है, दो का एक करना है, मतलब पहले हमने दो बुने फिर दो का एक फिर पहले चार बुने दो का एक फिर तीन बुने दो का एक फिर दो बुने आपके बार एक बुनेंगे फिर से हम एक बुनेंगे दो का एक करेंगे पूरी रो हम इसी तरह से कंटिन्यू करेंगे एक नट देखिए फिर से एक बनेंगे दू का एक करेंगे एक बनेंगे दू का एक करेंगे एक बनेंगे इतिके लास्ट में दो का एक दिखे हमार बास फंदे काफी कम रह गए अब बैक साइड से पूरी रो ओल्टी बुनेंगे प्रेंट के आगे अब देखिए अब हमने क्या करना है एक बुन के दो का एक किया था अब हमने हर एक पंदा इस्किप करना है नहीं सौरी एक लास किप नहीं करना हर पंदे को दो काई करना है इस तरह से हर पंदे कोग देखे 1 दो का एक कुम दो का एक इदेखें रोंग साइड से हमें पूरी रों उल्टी ही निकालनी है कद अरो के हमारे पास ऑ रोट कम फंदी रहें गया है तीन है चार पाउंच छे अब हमारे पास आठंड रह गए अब हमें क्या करTM आई दिखें अब हमें इन फंदों को बंद करना है इसकी लिए हमने डील ले लेनी एक और धागे को कट कर दिना है इस तरह से अब देखिए यहाँ पर धागा है हमारे पास यहाँ पर अब हम यहाँ पर करना क्या है यह देखिए इस साइड से लाएंगे सब में इस तरह से हर फंदे में पर रोलेंगे इसको एक मिट क्लियर कर देती हूँ मैं इसको येस ये देखिए हर फंदे में से निकाल देना है और इस सलाई को हमें निकाल देना इसमें से अब ये देखिए हलका सलूच छोड़के इसको वापस से हमें हर फंदे में से आप चाहें तो डवल कर सकते हैं ये देखिए अब इसको हमें टाइट करके खीच देना है ये देखिए इस तरह से अब रॉंग साइड से इस तरह से लाके हमें यहां से लेके यहां तक पूरा स्टिच कर देना है देखिए किस तरह से गलफ्स को हमें अपने मिटिंस को स्टिच कर देना है इस तरह से कि देखिए कि मैं तो अपने सिंपल ही सिलूंगी अपने अपने तरीके से सिलिएगा आप सब कि अलग अलग तरीके उद्दें सिलने के यहां से यहां तक पूरा सिल लेना है कि देखिए मैंने यहां पर यह सिल्कर रेडि कर लिया है पूरा इस्ते चर दिया है यहां से यहां तक अब हम इसको सीधा कर लेते हैं कि देखिए बहुत ही खुबसूरा सब बेबी मिटिंस बनके रेडियो हो गया है हमारे पास अब यह दिखिए कि प्यारे लग रहे हैं यह देखिए गइस यहां पर यह सितरह से बनकर रेडियो होगए हमारे वेबी मिटिंस बहुत ही प्यारे बनें और मैंने स्टेप बाइ स्टेप पूरा आपको बताया है डिटेल में कि आप इसे चोटे बड़े मिटिंस किस तरह से बना सकते हैं तो कईसा अगर वीडियो पसंद आई हो बनाने का तरीका समझ में आया हो बताने का तो मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार आएं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें साथ में जो बैल बटन का एकन उसे भी इट कर दें जैसे कि आने वाले वीडियो का नॉटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें और बिना देर किये मिलते रहें और मुझे कॉमेंट करके बताएं आगे आप जो भी प्रोजेक्ट देखना चाहते हो मैं उसे आपको जरूर बताऊंगी तो चलिए फिर मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो के साथ तैंक यू